अज़िए दिन हो गए श्यासी दिन से वहाँ पर ना इंटरनेट है ना एसेमेस है ना वाटसेप है अभी बताया कि फोन भी और मुबाइल भी कितने काम कर रहे हैं बीमारों को दमाईया भी नहीं मिल पा रही है सही सही राज भी नहीं हो पा रहा है डॉक्टरस अवेलिबन और हम डंका बजा रहे हैं कि कश्मीर बिल्कुल शांत है कश्मीर में बिल्कुल जो है जन्नत के दर्वाजे खुले हुएं मैं यहाँ पर एज़ा मेंबर आफ पार्लिमेंट कश्मीर की आवाम को वहां के हर नौजवान को यह बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान के कौने कौने में रहने वाला अमन पसंद इनसानियत पुसंद लोग आपके साथ हैं इस दुक और دर्द की घड़ी में आपके साथ बखरे हैं आपके जो हुकुक हैं जो इनसानी हुकुक हैं उनके साथ पूरा हिंदुस्तान का आवाम आपके साथ खड़ा हुआ है अब यहां थिकर आया आज के सभी बड़े अख़बारों में छपा है कि यूरोपियन यूनियन का एक डेलिगेशन कश्मीर का दोरा कर रहा आजास सामने बताया अभी कि हम लोगों को जाने की तुमा इजाज़त नहीं है हम यहां के पारलेवेंट के मेंबर हैं लेकिन यूरोपियन यूनियन के एक डेलिगेशन वहा जा रहा है आप देखिये उसमें भी सेलेक्शन कैसा किया है मैं भी मोबाईल पर देख रहा था नेट पर उसमें भी सेलेक्षिन ऐसा है कि 27 में से 22 MPs जो है यूरोपियन कंट्रीज के जो राइट और फार राइट पार्टीज हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसमें भी जो है तरीके से किया है साथियों मैं आपका जादा वक्त लेना नहीं चाहता मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो हालात इस वक्त जम्मू कश्मीर में है जो वहाँ पर पाबंदिया लगाई हुई है उन पाबंदियों को हटाईए काश्मीर जम्मू और काश्मीर भारत का अभी नहंग है ये मैंने पारलेमेंट में भी कहा था लेकिन उसके साथ साथ जम्मू कश्मीर का एक एक बाशिंदा एक एक नौजवान को वही हक है जो यहाँ पर बैठे हुए यहाँ दिल्ली और बैंगलोर में रह रहे एक एक नौजवान को एक एक बाशिंदे को उनके उपर कोई पाबंदिया आप नहीं लगा सकते हम इनसानियत को बचाने के लिए कुछ भी कुर्बानी देनी पड़े हम लोग आपके साथ हैं इनसानियत को बचाने के लिए यहाँ पर दिल्ली में बैठे वे लोग कश्मीरी आवाम के साथ हैं मैं इनी अलफाजों के साथ अपनी बात खतम करता हूँ कि हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो हालाद से सहमे हुए लोगों को बता दो के हालाद गुजर दाते हैं ठेरा नहीं करते और जागी हुई कौमों के दिलावर हग चीन लिया करते हैं माना नहीं करते जैहिंग जैभारत खुदा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले